फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम देखेंगे पेट के लिए एक ज़बरदस्त नुस्खा। जिन लोगों के पेट में दिक्कत रहती है, कब्ज रहती है और गैस की प्रॉब्लम होती है, खाना ढंग से नहीं पचता है, और दोस्तों जिनका मोटापा बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, जिनके लगता है कि हमारे शरीर पर चर्बी बहुत ज़्यादा हो गई है, उनके लिए भी ये नुस्खा बहुत ज़बरदस्त होने वाला है। दोस्तों इसमें हम कुछ खास चीज़ों का प्रयोग करते हैं, जैसे कि ये है जीरा, पैकेट बंद जीरा लिया हमने ताकि इसमें सीलन वगैरह ना हो, और ये अजवाइन है, ये अलसी के बीज हैं और ये सौंफ हैं। इनको मिलाने का अलग अलग तरीका है, किस अनुपात में मिलाना है और किस प्रकार से खाना है और नुस्खा बनाने की जो पूरी प्रक्रिया है वो आज हम इस वीडियो में देखने वाले हैं फ्रेंड्स। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों हम बता दें, ये नुस्खा जो है जिन लोगों के पेट में कब्ज रहती है, गैस की प्रॉब्लम होती है या खाना नहीं पचता है या बहुत ज़्यादा परेशानी होने लगती है, तो दोस्तों आपको ये 10 से 15 दिन यूज करना है। आप 2-4 दिन यूज करेंगे तो आपको पता चल जाएगा ये आपको सूट कर रहा है या नहीं कर रहा है। दोस्तों पहले इसको थोड़ा सा बनाएं, ज़्यादा नहीं बनाएं। देखिए ये नुस्खा तैयार करने से पहले मैं आपको कुछ जानकारी दे देता हूँ जिन लोगों के पेट में दिक्कत रहती है और जिनका मोटापा बहुत ज़्यादा बढ़ गया है। 90% से ज़्यादा लोग जो परेशान रहते हैं पेट की समस्याओं से, उनके पेट में जो समस्या होती है वो नेवल डिस्प्लेसमेंट के कारण होती है, या फिर उनकी जो पेट की मसल्स है, नाभि के पास से बहुत सारी मसल्स जाती हैं जो अपनी जगह से खिंच जाती हैं। जैसे कि हमने वजन उठाया, एक हाथ से ज़्यादा ज़्यादा वजन उठा लिया तो पेट पर जोर पड़ता है, तो उसकी वजह से भी हमारी नाभि हट जाती है। या फिर हम रनिंग करते हैं, रनिंग करते हुए एक पैर हमारा झटके में नीचे पड़ गया तो उसकी वजह से हमारी जो मसल्स है या फिर हमारी जो ना, नाभि है वो हट जाएगी। या फिर हमने बहुत ज़्यादा वजन दोनों हाथों से उठा लिया तो जाके हमारी नाभि हट जाती है। जब हमारी नाभि हट जाती है तो हमारे जो पेट के ऑर्गन्स हैं, लीवर, पैनक्रियास, गाल ब्लैडर, ये डिसफंक्शन करने लगते हैं। ये जब डिसफंक्शन करने लगते हैं मतलब काम सुचारू रूप से ढंग से नहीं कर पाते, तो इसकी वजह से हमारा खाना नहीं पचता है। खाना ना पचने की वजह से हमारे पेट में कब्ज, gas, loose motion, ulcerative colitis, IBS जैसी समस्याएं होती हैं। IBS की जब समस्या होती है तो हमारे दिमाग में अजीब सी हलचल रहती है, पूरी बॉडी अजीब सी रहती है, नींद नहीं आती। कुछ लोग कुछ लोगों को ज़्यादा नींद आती है, कुछ लोगों को ज़रूरत से ज़्यादा भूख लगती है, कुछ लोगों को भूख लगती नहीं है। कब्ज, लूज मोशन जैसी समस्याएं हो जाती हैं, टेंशन, डिप्रेशन, चिड़चिड़ापन, मन अजीब सा रहेगा, किसी से बात करने को मन नहीं करेगा, सुसाइड करने ऐसा मन होता है। तो ये जो नुस्खा मैं बता रहा हूँ ये इसमें फ़ायदा देगा, परंतु दोस्तों अगर आपकी नाभि हट गई है तो प्लीज़ एक बार ज़रूर चेक कराइएगा, ठीक कराइएगा। और हाँ, पेट को कोई नहीं मसलवाएगा, पेट को नहीं मसलवाना है। कुछ लोग क्या करते हैं, तेल डाला नाभि में और मसलना शुरू कर देते हैं। मसलवाना नहीं है। अगर मसलवाओगे तो पेट की जो समस्या है अगर ठीक हो गई तो ठीक है, नहीं ठीक हुई तो बहुत लंबी समस्या बन जाती है, बहुत मुश्किलों से ठीक होती है, कई बार तो ठीक होती नहीं है, सारी ज़िंदगी हमें परेशान होना पड़ता है। अगर इस प्रकार की आपको समस्या है तो मैंने अपना कॉन्टैक्ट नंबर इस वीडियो के लास्ट में दिया हुआ है, तो वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा ताकि आप अच्छे से समझ पाएँ। तो दोस्तों ये नुस्खा देखते हैं, उस नुस्खों को अच्छे से समझते हैं। अगर आपकी नाभि हटी हुई है तो आप मेरे से संपर्क कर सकते हैं। मैं Sachin Kumar neurotherapist. फ्रेंड्स ये जो सारा सामान है आपकी रसोई में सब मिल जाएगा। ये जीरा है, नॉर्मल हम अपने घर में यूज करते हैं जीरा।
ये अजवाइन है, अजवाइन गैस के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदा देती है। और दोस्तों जीरा जो है पेट की पाचन शक्ति तो बढ़ाता ही बढ़ाता है, साथ में जो हमारे पेट में जो फैट जमा हो जाती है, ऊपर की साइड में देखा होगा टायर जैसा पेट हो जाता है, तो उसमें बहुत फ़ायदा देता है अगर हम जीरा मिला लेते हैं तो। और अजवाइन गैस की समस्या को, कब्ज को, इन चीज़ों को दूर करती है। और दोस्तों सौंफ, खाना खाने के बाद अगर हम सौंफ खा लें तो डाइजेस्टिव सिस्टम के जो एंजाइम होते हैं उनको निकालता है और खाना पचाने के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा माना जाता है सौंफ। कई बार आपने देखा होगा जब हम खाना खाते हैं, खाना खाने के बाद सौंफ की थोड़े बहुत दाने अपने मुंह में डाल लेते हैं, या कहीं शादी विवाह या कहीं होटल वगैरह में जाते हैं तो सौंफ और मिश्री साथ में मिला कर रखा हुआ होता है ताकि वो हमारे खाने को डाइजेस्ट कर दे। दोस्तों हो सकता है ये आपके पास ना हो रसोई में। ये है अलसी। अलसी के अंदर ओमेगा थ्री फैटी एसिड होता है जो हमारी फैट को कम करता है। और दोस्तों जब हम इसमें इसमें मिलाते हैं, जब हमारे पेट में जाता है तो इसमें एक म्यूकस सी लेयर बन जाती है हमारी आंतों में। जिन लोगों की आंतों में खुश्की हो चुकी है उसमें ये बहुत ज़्यादा फ़ायदा देता है। अगर आपके पेट में कब्ज या लूज मोशन कुछ भी है तो ये मल को एकदम बांध के, मतलब कुछ लोगों का मल बंधा हुआ नहीं निकलता, तो अगर आप इसका यूज़ करते हैं तो आपका मल जो है वो बंधने लग जाता है। आप देख सकते हैं ध्यान से, ये अलसी के बीज हैं। तो अब हमें क्या करना है, तो फ्रेंड्स अब किस अनुपात में हमें ये लेना है वो देख लेते हैं। आपको एक खाली कटोरी लेनी है। तो फ्रेंड्स सबसे पहले हम अजवाइन लेंगे, तीन चम्मच अजवाइन। ये तीन चम्मच लगभग अजवाइन हो गया और तीन चम्मच जीरा लेंगे। अगर आपका मोटापा ज़्यादा है तो ये थोड़ा ज़्यादा भी ले सकते हैं। ये सौंफ है, ये सौंफ हमें लेनी है तीन चम्मच, एक दो तीन। तो फ्रेंड्स ये तीन तीन चम्मच हमने सौंफ, जीरा और अजवाइन ले लिया है। अब हमें क्या करना है, ये अलसी जो लेना है ये थोड़ा कम लेना है, ये लगभग डेढ़ या दो चम्मच आप ले लेंगे, ठीक है। ये सारा सामान सामान हमने ले लिया है। अब दोस्तों हमें क्या करना है, ये सारा सामान एक साथ मिलाकर तवे पे हल्का हल्का भूनना है। ज़्यादा ज़्यादा नहीं भूनेंगे, हल्का हल्का सा भूनेंगे ताकि इसकी जो नमी है वो सब ख़त्म हो जाए। वैसे तो ये सूखा हुआ है, फिर भी हमें थोड़ा सा भूनना होता है। अब हमें ये सारा जो सामान हमने मिलाया है ये हमें भूनना है, हल्की आंच पे भूनना है, क्योंकि दोस्तों ज़्यादा गर्म नहीं करना, हमें हल्का गर्म करना होता है। हल्का हल्का जब ये भुन जाएगा, जब जीरे में से भुनने की स्मेल आने लग जाए तब तक हमें भूनना होता है।
देख सकते हैं ये भुन चुका है, इसका कलर थोड़ा चेंज हो गया है, इसमें हल्का हल्का सा धुआं भी निकलने लगा है। तो फ्रेंड्स अब हमें इसको मिक्सी में पीसना है, जो इसमें मसाला पीसते हैं इस प्रकार से हमें इसको पीस लेना है। आप देख सकते हैं कितना अच्छा शानदार इसका कलर हो गया है, इसमें हल्का हल्का सा धुआं भी निकल रहा है, जो इसकी नमी है सारी निकल चुकी है।
इसके बाद हम इसको मसाले पीसने वाली जो ग्राइंडर होती है, जो मिक्सी होती है, उसमें डालकर इसको पीस लेंगे, बारीक चूरन इसका बना लेंगे हम।
देखिए फ्रेंड्स, इस प्रकार का चूरन मैंने बना लिया है। अब मैं इसको, ये आप देख सकते हैं कितना शानदार चूरन बन गया है। बहुत अच्छी इसमें खुशबू आ रही है। सौंफ, जीरा, अजवाइन और अलसी के बीज, जिनको हम फ्लैक्स सीड्स ऑयल भी बोलते हैं इंग्लिश में। तो ये चूरन तैयार हो गया है। अब हमें क्या करना है, ये चूरन सुबह शाम खाना खाने के बाद एक चम्मच इतना।
आधे या एक कप गर्म पानी के साथ लेना होता है दोस्तों, गर्म पानी के साथ ही लेना है, गुनगुने पानी के साथ।